यह आली शान जो कि आपको घर दिख रहा है यह है सैफ अली खान और करीनय कपूर खान का घर जो कि इसी में दोनों पूरे फैमली के साथ इसी में रते हैं और यह जो आपको एखुबसूरत से आइदम पोश एलाका में है जो कि घर मुंबई बांडरा वेस्ट में जो आपको देखने को मिलेगा हलो दोस्तों कैसे हूँ आप लोग उम्मीद करता हूँ कि सब खारियास होंगे तो फिलहाल अभी हूँ मैं मुंबई में और मुंबई बांडरा वेस्ट में हूँ और मैं आज चलने वाला हूँ सेफ अली खान का हाउस टूर कराने के लिए उनका हाउस क वीडियो में आपको देखने को मिलेगा उससे पहले कि आगर आप चानल पर पहली बार आए तो पहले आप चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और फेस्बुक पेज़ पर देख रहे तो फेस्बुक पेज को फोलो एंड लाइक कर लिजिए चलिए वीडियो को यहां से दरीлем स ऩोमेटर के दूरी पर अइसी बेंक आपको देखने को मिलेगा जो के पाली नाका बरांच है और पाली ना kı चोक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और यह तो आभी मैं पहुंच चुका हूं शेष अलि photo के घर के बाहत defence मेरे पी Selena साइड में आपको दिख रहा है यही अपाटमेंट में करीना कपूर और सैफ हली दोनों इसी अपाटमेंट में लगता है यह इस वीडियो में देखने को आपको मिलेगा चलिए मैं बैक कमरे सो आपको दिखाने की कोशिस करता हूँ तो ये जो घर जो आपको दिख रहा है जो के बांडरा में है और ये जो घर जो काफी महेंगा बताया जाता है और इस घर में करीना कपूर और सैफ अली खान अपने पूरे फैमिली के साथ इसी में रहते है जो के आपको नेम प्लेट में दिखाने की कोशिस कर रहा हूं फॉर्चून हाइट जो कि आपको यहाँ पर नेम पलेट में दिख रहा और यह फर्ष्ट फलोर जो दिख रहा ना इसी फर्ष्ट फलोर पर सैफ अली खान अपने पूरे फैमली के साथ रहते हैं आप लोगों ने यहाँ पर देखा होगा यहीं से वह फैंस को अपने हाथ हिल यहीं से वह आकर बालकनी से और यह जो जो विल्डिंग है जो के फॉर्चून हाइट मुंबई के बांडरा वेस्ट में पाली हिल में आपको देखने को मिलेगा जिसे आपको यहाँ पर नेम पलेट देखने को मिल रहा है और यह दहां बांडरा तो अप आईसे भी पूरा जो पॉश अलाका है जो पाली हील है वह भी बहुत ही बड़ा पॉश अलाका है यहां आपको बड़े-बड़े एक्टर लोग रहते हैं और सलेबिरेटी भी रहते हैं तो यह आजू-बाजू का पुरा इसका लोकेशन है अगर सैफ अली खान की बात करें तो उनकी निटवर् सकरते नवाब नवाब के खांदान साथे पता हूप हुआअ जो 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 है उनके जो महाराजाक के खांदान साथ है और उनका जो लगभग महल पटोती जो पहले से लंगबा वो श्रुन没有 करोर का जो है फिलाल उसमें वह रहते नहीं है और उस पर विवाद चल रहा है वह रहते हैं मुंबई इस थरसून हाइट्स में और अगर इनकी इंकम की बात करें तो लगभग वह है पर मोभी चार्ज करते हैं 10-15 क्रोर पर मोभी चार्ज करते हैं और वह एरली लगभग 30-35 क कमा लेते हैं और यह दो इसका आजू-बाजू का पूरा लोकेशन में दिखा रहा हूं यहां से अकसर आपको करीना कपूर और सैफ अली खान को बाहर घुमते फिरते देखे होंगे और यह बालकनी से आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा जो के फैंस को अपना यहां अबिबादन करते हैं और यह मैं उसके आजू-बाजू से मैं बिल्डिंग को दिखाने कोशिश कर रहा हूं क्योंकि यह बिल्डिंग बहुत ही खुबसूरत देखने में लगता है और बहुत लोगों का मैसेज मुझे आ रहा था कि और भी सेलेविरेटी का घर दिखा रहे है तो चलिए मैं हाज करीना कपुर खान का मैं बिल्डिंग दिखा दिया हूं के वह कहां पर आते हैं और क्या उसका लोकेशन है और अगर बात करें सैव अलिक्हान और करीना कपूर के बारे में तो इन दोनों की जो शादी हुई 2012 में पहले जो शादी हुई थी अमरीता सिंग से हुई थी जो के करिणा कपूर खान बन गई और उसके बास ने 2012 में उनकी शादी और स्हाधी जोड़ी से नहीं हुए तो 4 संध ऑपले साधी एक फिन्म के घ। जो के करीना कपूर से तैमूर अली खान पटवदी और जहांगीर अली खान पटवदी और पहले साधी से जो दो बच्चे हुए थी सारा अली खान जो का अभी फिल्म में डेब्यू कर चुकी है अभी उनका सिंबा जो फिल्म आई जो की बहुत ही अच्छा चला और उसके बा साहिम अली खान पटवदी करीना कपूर के अगर नेटवर्थ की बात करें तो इनके पास लगभाग चार सो च्यातर क्रोर की संपत्ती है जो कि 64 मिलियन होता है और इनका जो निकने में वह बीबो है बीबो और इनका जन्म जो है 21 सिप्टमबर 1980 को हुआ था और लगभग य और इनका इनकम है लगभग 30 कड़ोर यह भी कमा लेती है तो लगभग सेफ अली खान और करीना कपूर खान दोनों 30 कड़ोर कमा लेती है तो अच्छा इंकम का सरोत है इन दोनों का